आप देख रहे हैं share bazaar लाइव। तीन मेहमान हमारे साथ मौजूद है, विकास सेठी है, सुनील जैन है और मानस जायसवाल है। फटाफट से देख लेते हैं कुछ स्टॉक्स जो कि आज खबरों में है और सबसे पहले देख लेते हैं Nestle India को, जहां पर रिजल्ट्स डिसअपॉइंटिंग रहे हैं। मुनाफा एक सौ तिरासी करोड़ से घटकर एक सौ सड़सठ करोड़ रहा है, आय उन्नीस सौ साठ करोड़ से बढ़कर बाईस सौ नब्बे करोड़ रही है और कंपनी ने तेईस रुपये प्रति शेयर के डिविडेंड की भी घोषणा की है। और ऑलरेडी एक नेगेटिव न्यूज फ्लो भी है नेस्ले पर कि Nestle India के जो मैगी के नमूने हैं वो फेल हुए हैं और गोंडा में पराग दूध के नमूने भी फेल हुए हैं। तो Parag Milk पर भी नेगेटिव बायस रहेगा। कल भी बीस परसेंट नीचे बंद हुआ था, अपने I P O price पर ऑलरेडी पहुंच चुका है। ये मिस्टर सेठी, दोनों पर आपके कमेंट्स क्या है, Nestle India और Parag Milk?
देखिए दीपाली, जो पेनल्टी लगने की खबर है वो तो बिल्कुल नेगेटिव है, उसका बिल्कुल दबाव देखने को मिलेगा। और जहां तक नेस्ले का सवाल है, कल जो नतीजे भी इन्होंने पेश किए हैं डिसअपॉइंटिंग है, डिमोनेटाइजेशन का बिल्कुल इम्पैक्ट देखा जा रहा है। तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म में या आज के लिए अगर देखें तो दोनों ही स्टॉक में बिल्कुल दबाव बना रहेगा। But as far as Nestle is concern, मुझे लगता है लंबी अवधि के लिए गिरावट में बिल्कुल खरीदारी करने के मौके रहेंगे।
जी चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये भी कि आज का टू डेज ट्रेड कौन सा है। रुक कर लेते हैं इसी special segment का। बताइए डीपी, आज का टू डेज ट्रेड कौन सा है?
आज का ट्रेड जो है वो गैब्रियल India है, आप इस पे नजर रख सकते हैं। कल गिरते हुए बाजार में भी शेयर में अच्छा खासा पुल बैक देखने को मिला था। दो सत्रों में गिरावट के बाद शेयर थोड़ा संभला। डिलीवरी वॉल्यूम इसके अंदर ठीक ठाक है, करीब पचपन परसेंट का। ऑपरेटिंग मार्जिन भी ये ठीक जनरेट कर रहा है, करीब पौने एक परसेंट के। असल में आप देखें तो कर्ज में इन्होंने कटौती काफ़ी हद तक की है, तो मार्केट को ये पसंद आ रहा है। वो जो कंपनीज अपने मार्जिन्स को मेंटेन कर रही है, अपने नंबर्स को मेंटेन कर रही है और साथ ही अपने डेट को भी रिड्यूस कर रही है, मार्केट उसको एक अच्छा मूव देता है। आनंद राठी की भी इस पर रिकमेंडेशन है एक सौ तीस के टारगेट के लिए, तो आप पर नजर रख सकते हैं गैब्रियल India पे। फिलहाल अभी एक सौ तेरह का है, राठी साहब की रिपोर्ट जो है वो एक सौ तीस रुपये के टारगेट की कह रही है, तो नजर रखें एक सौ बाईस तक का टारगेट आज आप रख सकते हैं। एक सौ दस का एक स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें गैब्रियल India, ये आज का टुडेज ट्रेड है।
जी तो गैब्रियल India है आज का टुडे ट्रेड, जहां पर ध्यान दे सकते हैं एक सौ बाईस के टारगेट्स एक्सपेक्टेड है। खबरों वाले शेयर्स में एक तो टाटा मोटर्स पर एक टेक्निकल व्यू ले लेते हैं मानस का। हमने दो सेशंस में काफी गिरावट स्टॉक में देखी अर्निंग्स के बाद, और आज खबर यह भी है कि माइक्रोसॉफ्ट के साथ करार करने की योजना है कंपनी की और मेक इन India के तहत स्मार्ट कार्स बनाने के लिए करार किया जाएगा। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है भी ठीक साढ़े बारह बजे टाटा मोटर्स की। लेकिन मानस, यहां से और कितना स्लिप होने की प्रोबेबिलिटी लग रही है? फंडामेंटल एक्सपर्ट्स तो मान रहे हैं कि यहां से और पांच दस परसेंट नीचे आ सकता है, लेकिन टेक्निकल व्यू क्या है?
देखिए, पैटर्न को देख के तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल लॉन्ग पोजीशन अवॉइड करनी चाहिए। पैटर्न को देख के ऐसा लगता है कि एक सपोर्ट रेंज है चार सौ तीस से लेकर चार सौ बीस तक, ये उस रेंज में आके कहीं ना कहीं सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। अब निगेटिव तब ज्यादा होगा जब स्टॉक चार सौ बीस के लेवल्स ब्रेक करेगा, क्योंकि अगर चार सौ बीस के लेवल्स ब्रेक होंगे तो कम से कम तीन सौ अस्सी तक स्टॉक फिसल सकता है। बिल्कुल कॉशियस रहना चाहिए, यहाँ पर लॉन्ग अभी नहीं बनाने हैं आपको। जब भी स्टॉक चार सौ पचपन के ऊपर निकले तभी आपको लॉन्ग बनाने हैं।
ठीक है, सुनील, डिफेंस स्पेस में गतिविधियां बहुत हैं। कल भी बी ई एम एल में बाजार बंद होते होते खबर ये आई कि वियतनाम से इनको मिसाइल का ऑर्डर मिल सकता है। रिलायंस डिफेंस पे खबर ये है कि इन्होंने कम स्ट्राट्रा मैन्युफैक्चरिंग के साथ, ये एक फ्रांस की कंपनी, इसके साथ इन्होंने करार किया है और ये एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग के लिए करार है। और एक कल हम ये बात रख भी रहे थे कि अदर कंपनीज डिफेंस के अलावा उनमें कर्ज कम हो रहा है, डिफेंस में हिस्सेदारी बढ़ रही है। रिलायंस ए डी ए जी जो ग्रुप है वो ज़्यादा फोकस कर रहा है। मेरे को दोनों शेयर्स के बारे में बताइए, एक तो रिलायंस डिफेंस और दूसरा बी ई एम, दोनों पर आपकी राय क्या है?
सी बी ई एम एल, जैसे हमने पहले भी uh, कहा है कि B E M L defence play करने के लिए बेस्ट कंपनी है। एज ऑफ now अगर आप देखेंगे तो दूसरे जितनी भी कंपनियां हैं वो कहाँ पर डेवलपमेंट स्टेज में, वेर एज बी ई एल अगर देखेंगे तो ऑलरेडी सब एक्टिविटी चालू है, उसे ऑर्डर मिल रहे हैं, काम हो रहा है और ग्रोथ भी आ रही है। अगर आप इस बार का रिजल्ट भी देखेंगे तो रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा आया और कल थोड़े दिन पहले भी आप अनाउंसमेंट देखेंगे तो एक अच्छे ऑर्डर मिलने की उन्होंने होप बताई है। तो B E M L is definitely clear एक अपॉर्चुनिटी डिफेंस प्ले करने के लिए Buy बनता है। बट uh, पॉइंट ये है कि एक्सप्लोर्ड स्टोरी है, सब everyone knows about it. तो कोई भी मार्केट करेक्शन के साथ में जहाँ पर ये पाँच सात परसेंट करेक्ट होता है तो वहाँ ले तो ज़्यादा सेफ्टी और अपॉर्चुनिटी बनती है यहाँ से पैसा कमाने की, रादर देन ऊपर चढ़ के लिया जाए। तो मुझे लगता है कि बी ई एम एल को ध्यान रखना चाहिए, कहाँ पर भी अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है, कोई करेक्शन आता है तो इसे खरीदना चाहिए।
जी
रिलायंस डिफेंस पे हमारा कोई व्यू एज सच नहीं है, तो we would like not like to recommend on it.
Ji oil marketing companies फिर से फोकस में हो सकती है क्योंकि ज्यादातर सरकारी कंपनियों ने small oil and gas field से कॉन्ट्रैक्ट जीते हैं। बी पी सी एल के सब्सिडरी को पांच कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं, एच पी एल के सब्सिडरी को तीन और आई ओ सी ने भी तीन कॉन्ट्रैक्ट्स को विन किया है। तीनों शेयर्स हालांकि कल के सेशन में कमजोर थे। आपका व्यू क्या है B P C L H P C L पर मिस्टर सेठी?
अरे बिल्कुल दीपाली, ये जो स्टॉक्स है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज में पिछले दो तीन दिनों में हमने एक अच्छी खासी गिरावट देखी है और आज का ये जो न्यूज़ फ्लो है ये बेहद ही पॉजिटिव है। मुझे लगता है स्टॉक्स में आज एक रनअप देखा जाना चाहिए और इस जो खबर है उसको प्ले करने के लिए ये जो ऑफशोर कंपनियां हैं जैसे हिंदुस्तान ऑयल एक्सप्लोरेशन है, ग्लोबल ऑफशोर है, सेलान एक्सप्लोरेशन, अबान ऑफशोर, तो इन तरह की कंपनियों पे आज बिल्कुल एक पॉजिटिव मोमेंटम रहना चाहिए। सो I would recommend कि वो जो दूसरी जो ऑफशोर कंपनियां हैं उस पर बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए आज।
ठीक है, इस बीच एक छोटी कंपनी है Asahi India glass, उसके भी नंबर्स आए हैं। एक बार मानस आप इसका जब तक चार्ट देखिए, असाही India के मैं नंबर्स बता देता हूँ। मुनाफा पच्चीस साढ़े पच्चीस करोड़ से बढ़कर, ये ज़्यादा खैर नहीं बढ़ा, ऑलमोस्ट फ्लैट ही है, लेकिन आय पाँच सौ चौंसठ करोड़ से बढ़कर छः सौ इक्कीस करोड़ हुई है। इस तरह के एटमॉस्फेयर में हालांकि नीच सेगमेंट में काम करता है असाही India, इसका इंडस्ट्रियल ग्लास ज़्यादा बिकता है। एक बार इसका चार्ट देखिए, आपको ये कितना ठीक लग रहा है?
देखिए, जो ओवरऑल ट्रेंड है स्टॉक का वो पॉजिटिव दिखता है, high tops high bottoms clearly दिखते हैं। और सबसे बड़ी बस प्रॉब्लम स्टॉक में ये है कि वॉल्यूम बेहतर नहीं होते हैं।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि अब एक ब्रेकआउट की आप उम्मीद कर सकते हैं जब स्टॉक दो सौ दस के ऊपर निकलेगा। अगर दो सौ दस के ऊपर स्टॉक निकलेगा और वहां पर वॉल्यूम्स होंगे तो ये मान के चलिए कि कम से कम दो सौ छब्बीस, दो सौ अट्ठाईस तक के लेवल्स देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आपके पास ऑलरेडी लॉन्ग है तो यहाँ बिल्कुल बने रहे, अपने स्टॉप लॉसेस एक सौ अट्ठानवे के नीचे रखें। बट अगर, अगर आपको कोई फ्रेश लॉन्ग लेना है तो दो सौ आठ रुपए के ऊपर ले।